Hello students, welcome to my channel maths with Pooja. बेटा कक्षा आठ की गणित की कार्यपुस्तिका हमारी चल रही है और अध्याय नौ का ये हमारा लास्ट टॉपिक रहेगा। पांचवा प्रश्न है ये हमारा, पांचवा तो नहीं है, ग्यारहवां प्रश्न है और उसका पांचवा भाग है, रिक्त स्थान भरो। लास्ट लेक्चर में ये आइडेंटिटी हमने बहुत अच्छे से समझी थी। ए जमा बी का वर्ग बराबर है ए का वर्ग जमा बी का वर्ग जमा दो ए बी। इसकी सहायता से हमें इन्हें हल करना है। एक्स जमा चार का वर्ग, तो यहाँ हम लिखेंगे एक्स का वर्ग जमा, ध्यान देना देखो एक्स का वर्ग जमा दो गुणा एक्स गुणा चार और जमा चार का वर्ग, इसे खोल लेंगे। एक्स का वर्ग जमा दो चौके आठ एक्स और चार का वर्ग हो जाएगा सोलह, ये हमारा आंसर आ जाएगा। एक्स जमा एक बटे पाँच का वर्ग, ये हो जाएगा एक्स का वर्ग जमा दो गुणा पहली संख्या यानी एक्स गुणा दूसरी संख्या एक बटे पाँच जमा दूसरी संख्या एक बटे पाँच का वर्ग, ये हो जाएगा एक्स का वर्ग। दो और एक बटा पाँच को गुणा करोगे तो दो बटे पाँच एक्स जमा एक बटे पच्चीस, ये हमारा इस प्रश्न का उत्तर आ जाएगा। आगे चलिए, अब ये कहता है कि वाई स्क्वेयर जमा में यहाँ क्या आएगा जिसका वर्ग है। ये देखो पच्चीस बटे उनचास है। मैं आपको यहाँ पर अगर अलग से बताऊँ तो देखिए बेटा, अलग से देखिए कि पच्चीस बटे उनचास ये होता है पाँच बटे सात का वर्ग, यानी कि इसका जो वर्गमूल है अर्थात यहाँ आना चाहिए पाँच बटे सात। अब ये बन जाएगा y के वर्ग का वर्ग, ध्यान देना y के वर्ग का वर्ग दो गुणा पहली संख्या जो कि y का खुद वर्ग है और गुणा पाँच बटे सात, और ये हो गया पाँच बटे सात का वर्ग। इसे खोल लो, वर्ग का वर्ग दो दूनी चार, दो पाँच दस बटे सात वाई की दो जमा पच्चीस बटे उनचास। और एक ये है हमारा, अब ध्यान देना भैया आप एक बार, यहाँ तो है चार का, भाई यहाँ नहीं पता क्या आएगा तो वो दे ढूंढना है कि क्या आएगा, तो ये तो चार है तो यहाँ तो आ जाएगा चार का वर्ग। और इसको ध्यान दो, आठ क्यू स्क्वेयर हमारे पास आता है दो ए बी, तो इसमें से दो अलग करो तो ये बन गया चार क्यू स्क्वेयर। अब ध्यान दो, दो तो फार्मूले का है, अभी फार्मूला क्या है हमारा, हमारा फार्मूला है ए जमा बी का वर्ग बराबर है ए का वर्ग जमा बीच में आता है दो ए बी जमा बी का वर्ग। अब इसका कंपैरिजन करो तो बी की जगह तो आ रहा है चार का वर्ग और यहाँ जो संख्या आ रही है वो ये आ रही है आठ क्यू स्क्वेयर, इसमें से दो अलग किया तो ये बन गया चार क्यू स्क्वायर और चार यहाँ से आ गया तो ये क्या बच गया, क्यू का स्क्वायर। तो यहाँ जो पहली रकम है वो क्यू का स्क्वायर आ रही है। अब इसका वर्ग करो, क्यू स्क्वायर का स्क्वायर और ये आ जाएगा तो क्यू दो, दो दूनी चार जमा आठ क्यू स्क्वायर जमा चार का वर्ग हो जाएगा सोलह। और अब ये पांचवा भाग है जो इसी पर आधारित है, एक सौ पाँच का वर्ग बराबर है सौ जमा पाँच का वर्ग। तो इसको ये कहता है कि खाली स्थान भरो, तो यहाँ एक सौ पाँच का वर्ग करेंगे, यहाँ फॉर्मूला खोलेंगे, ये हो जाएगा सौ का वर्ग जमा पाँच का वर्ग जमा दो गुणा सौ गुणा पाँच, और एक सौ पाँच के वर्ग को अलग से खोलो जिसका मतलब है एक सौ पाँच गुणा एक सौ पाँच। तो एक सौ पाँच, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच एकम पाँच, ठीक है, गुणा आप सबको आती है, जीरो से करो और फिर एक से करो, तो ये आ गया पाँच दो पाँच और पाँच दस एक, ग्यारह हज़ार पच्चीस। तो लेफ्ट में तो आया ग्यारह हज़ार पच्चीस, राइट में देखो आता है या नहीं, सौ का वर्ग हो गया दस हज़ार, पाँच का वर्ग हो गया पच्चीस, पाँच दूनी दस एक कम दस और सौ से गुणा करोगे तो हज़ार, और ये देखो ना दस हज़ार में हज़ार जोड़ोगे ग्यारह हज़ार और ग्यारह हज़ार में पच्चीस जोड़ोगे तो ये आ गया ग्यारह हज़ार पच्चीस, और दोनों तरफ बराबर उत्तर आ गया। अगली सर्वसमिका पर चलते हैं। जैसे इस सर्वसमिका में जमा थी तो सब जगह जमा थी, लेकिन इस सर्वसमिका में इधर घटा है तो केवल दो के आगे घटा आएगी। ए घटा बी का वर्ग होता है ए का वर्ग जमा बी का वर्ग घटा दो ए बी। तो ये छः एक्स घटा पाँच का वर्ग है तो ये बन जाएगा छः एक्स का वर्ग जमा, जमा का चिन्ह है तो इसका वर्ग आएगा पाँच का वर्ग, और घटा का चिन्ह है तो दो गुणा छः एक्स गुणा पाँच, इसको खोल लो। छः एक्स का वर्ग का मतलब होता है छः एक्स गुणा छः एक्स, छः छिक छत्तीस एक्स की दो। छः एक्स के वर्ग का मतलब होता है छः एक्स गुणा छः एक्स, छः छिक छत्तीस एक्स की दो, तो ये वैल्यू आ जाएगी छत्तीस एक्स की दो, पाँच का वर्ग आएगा पच्चीस, दो छिके बारह, बारह पंजे साठ एक्स, ये हमारा उत्तर आ जाएगा। और आगे चलते हैं, थोड़ा और बड़ा करती हूँ मैं स्क्रीन, आपको अच्छे से दिखाई दे जाए। ये देखिए x घटा तीन बटे चार का वर्ग, ये बनेगा x का वर्ग जमा तीन बटे चार का वर्ग घटा दो गुणा x गुणा तीन बटे चार, दो एकम दो, दो दूनी चार, ध्यान दो x का वर्ग तीन का वर्ग नौ, चार का सोलह, नौ बटे सोलह घटा तीन को x से ऊपर वाले को ऊपर वाले से गुणा करते हैं बटे में दो, ये आंसर आ जाएगा। अगले भाग पर चलो, फिर से वही बात आ जाती है, नौ बटे पच्चीस, नौ किसका वर्ग है तीन का और पच्चीस किसका है पाँच का, बी की दो घटा तीन बटे पाँच का वर्ग, तो ये हो जाएगा बी की दो का वर्ग घटा दो गुणा पहली संख्या बी की दो, दूसरी संख्या तीन बटे पाँच। हल कर दो, दो दूनी चार, दो तिया छः बटे पाँच बी स्क्वेयर जमा नौ बटे पच्चीस। अगले पे आ जाओ, नौ सौ अठानवे का वर्ग, ये कह रहा है हज़ार घटा दो, पहले राइट साइड हल करती हूँ। हज़ार का वर्ग जमा दो का वर्ग घटा दो गुणा हज़ार गुणा दो, इसको यहाँ हल करेंगे। हज़ार का वर्ग है तो एक दो तीन और तीन ही जीरो और पीछे लग जाएंगी। दस लाख इकाई दस सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख जमा दो दूनी चार और दो दूनी चार हज़ार। अब ये देखो दस लाख में चार जोड़कर चार हज़ार घटाएंगे, बहुत ध्यान से देखना भाई, एक दो तीन चार पाँच और यहाँ चार जोड़ा तो दस लाख चार हो गया, और इसमें से मैं घटा रही हूँ चार हज़ार, जीरो जीरो दस में से चार गए छः, नौ और नौ निन्या, ये नौ लाख छियानवे हज़ार चार हमारा उत्तर आ जाएगा। नौ सौ छियानवे जीरो जीरो चार, नौ लाख छियानवे हज़ार चार। और इधर हमने लिखना है नौ सौ अठानवे का वर्ग, इसका मतलब क्या होता है नौ सौ अठानवे गुणा नौ सौ अठानवे, तो ये कितना आएगा। अब ये अपना करके देख लो, नौ सौ अठानवे और नौ सौ अठानवे, बहत्तर छः अठहत्तर, सात आठ ने बहत्तर और सात उनासी, नौ आठ बहत्तर, सात नौ ने इक्यासी और सात अट्ठासी, आठ नौ ने इक्यासी और आठ नवासी, और यही गुणनफल यहाँ आ जाएगा। जोड़ दो चार, आठ और दो छः, आठ और दो दस और नौ, ये आठ और दो छः नहीं, आठ और दो दस, एक आठ और दस और एक ग्यारह और नौ बीस, दो आठ और दो दस, दस और नौ उन्नीस और सात छब्बीस, दो आठ दस और नौ उन्नीस, एक आठ और एक नौ सौ छियानवे, दो जीरो चार, नौ लाख छियानवे हज़ार चार ही हमारा यहाँ से उत्तर आया। अब हम चलते हैं तीसरी सर्वसमिका पर, ए जमा बी और ए घटा बी, एक जमा किए और एक घटा किए तो ये बनता है ए का वर्ग घटा बी का वर्ग। अब बहुत ध्यान से समझना, यहाँ पहली संख्या x है और दूसरी ए घटा बी, तो x के अंदर ये पूरी संख्या जुड़ जाएगी और x में से ये पूरी संख्या घट जाएगी। तो x जमा a घटा b और x घटा a और घटा घटा जमा b आ जाएगा। X की दो घटा पच्चीस, पच्चीस किसका वर्ग होता है, पाँच का, ध्यान देना। X की दो तो x का वर्ग है, पच्चीस पाँच का वर्ग है, x की दो घटा पाँच की दो, तो ये बनेगा x घटा पाँच एक ब्रैकेट में और x जमा पाँच दूसरी ब्रैकेट में। बारहवें प्रश्न में इन्होंने कोई स्टेटमेंट दे नहीं रखी तो हम इसको एज इट इज छोड़ देंगे। X की चार घटा y की चार, ध्यान देना ये है x की दो का वर्ग और ये है y की दो का वर्ग, यहाँ लगा दो बराबर है ए की दो घटा बी की दो, पहली संख्या घटा दूसरी संख्या यानी x की दो घटा y की दो और ब्रैकेट में आ जाएगा x की दो जमा y की दो। ये मैंने यहाँ पर बराबर लगाया है। चौरासी का वर्ग घटा सोलह का वर्ग, बिल्कुल सिंपल, पहले कर दो चौरासी घटा सोलह, फिर कर दो चौरासी जमा सोलह। चौरासी में से सोलह घटाओ, चौदह में से छः गए आठ, सात में से एक गए छः, एक ब्रैकेट में चौरासी में सोलह जोड़ो तो सौ आ जाएगा। सौ को अड़सठ से गुना करोगे तो ये अड़सठ सौ यहाँ नीचे लिखना था, मैंने यहाँ लिख दिया है, तो ये आपका उत्तर आ जाएगा। अब हम इसी के छठे भाग पर चलते हैं। सही कथनों के सामने सही का निशान लगाएं। X की दो जमा एक बटा x की दो, x घटा एक बटे x का वर्ग घटा दो। इसे मैं अब आपको हल करके दिखाऊंगी। पहले यहाँ राइट साइड को देखो जरा, x घटा एक बटे x का वर्ग, इसको हल कर रही हूँ, ए की दो जमा, भाई ए की दो का मतलब पहली संख्या का वर्ग जमा दूसरी का घटा दो गुणा पहली गुणा दूसरी, और दो अलग से है, ये कट गया, ये बन गया x की दो जमा एक बटे x की दो घटा दो घटा दो घटा चार, तो ये तो इसके बराबर नहीं आया, तो ये गलत है। और ये यहाँ भी x आएगा, ध्यान रखना, ए नहीं आएगा, ये तो इसने इसी को यूं का यूं रिपीट कर दिया, तो ये भी गलत है। ये ठीक है, ये ठीक है। कैसे ठीक है? अगर मैं यहाँ जमा लगाऊंगी तो इस दो से ये दो कट जाएगा और यही उत्तर आएगा इसको हल करके, तो ये ठीक है। और चौथे भाग पर आ जाएं तो ये हमारा गलत है। चलिए अब ये इसने तीनों सर्वसमिकाएं फिर से लिख दी हैं। अगर a जमा b, a घटा b समझने की कोशिश करो, इस ब्रैकेट का पहला पद a है, इसका भी a है, इसका दूसरा पद भी है, इसका भी है, लेकिन एक जमा की टर्म है एक घटा की, तो ये उत्तर आएगा पहले का वर्ग घटा दूसरे का। A जमा बी का वर्ग है तो ए का वर्ग जमा बी का वर्ग जमा दो ए बी, ए घटा बी का वर्ग है तो ए का वर्ग जमा बी का वर्ग घटा दो ए बी। जमा वाले में सब में जमा आएगी, घटा वाले में दो के आगे घटा। अब सातवां भाग क्या कहता है, दी गई सर्वसमिकाओं में से उपयुक्त सर्वसमिका का उपयोग करके मान ज्ञात करें। ठीक है, 101 बिल्कुल आसान है। 101 को अगर मैं 100 जमा एक का वर्ग लिखूं तो बिल्कुल आसान है। इसमें मैं सर्वसमिका बी का प्रयोग करूंगी क्योंकि दोनों जमा के हैं, तो ये बनेगा 100 का वर्ग जमा दो गुणा सौ गुणा एक जमा बी का वर्ग। 100 का वर्ग हो जाएगा दस हज़ार, दो एकम दो, दो सौ जमा एक, यहाँ दो सौ एक आ जाएगा, ये हो जाएगा दस हज़ार दो सौ एक। अगले पर चलते हैं अट्ठानवे। अट्ठानवे को अगर मैं सौ नब्बे जमा आठ करती हूँ थोड़ा लंबा पड़ता है, लेकिन अगर मैं इसको सौ घटा दो करती हूँ तो ज़्यादा आसान रहेगा। सौ में से दो गए अट्ठानवे। अब ये वाला आइडेंटिटी लग जाएगी, ए घटा बी का वर्ग, तो पहली संख्या का वर्ग जमा दूसरी संख्या का वर्ग घटा दो गुणा पहली संख्या गुणा दूसरी। सौ का वर्ग दस हज़ार जमा चार घटा चार सौ। ध्यान देना भाई, ये तो बन गया दस हज़ार चार और इसमें से चार सौ घटा दो। जहाँ भी अटक जाओ पेन का पेपर का प्रयोग करो, चार जीरो दस में चार गए छः, ये आ जाएगा नौ हज़ार छः सौ चार। अगला देखो एक दशमलव जीरो एक, ये बनेगा एक दशमलव जीरो पॉइंट जीरो एक का वर्ग, लेकिन मैं पॉइंट हटाऊंगी, इसको मैं लिखती हूँ एक बटे सौ का वर्ग, ए जमा बी का वर्ग, ए की दो जमा बी की दो जमा दो ए बी आ जाएगा। एक का वर्ग एक, ये हो जाएगा एक बटे दस हज़ार और ये हो जाएगा दो बटे सौ। दस हज़ार लघुत्तम ले लो, थोड़ा सा यहाँ छोटा पड़ेगा तो ये हो जाएगा, बल्कि लघुत्तम ना लो, दशमलव में बदल लो तो भी हम ऐड कर सकते हैं। ये देखिए कैसे, थोड़ा सा यहाँ छोटा पड़ेगा, ऐसे जगह बना लेते हैं इस तरीके से हम। इसका हल मैं यहीं आपको बताती हूँ। देखो ये तो एक हो गया, अब दशमलव में जब दस हज़ार हो तो भाग करना बेहद आसान है। एक दो तीन चार अंक हैं, यहाँ एक लिखो, इसके आगे तीन शून्य लगाओ और यहाँ दशमलव लगा दो, यानी दशमलव के बाद चार अंक आने चाहिए। दो के नीचे सौ है, यहाँ दो लिखो और एक शून्य लगाओ और दशमलव लगा दो, दशमलव के बाद दो अंक आने चाहिए क्योंकि नीचे दो शून्य है। अब इन सबको जोड़ लो, तो देखो एक में जब इसको जोड़ना है तो एक के बाद कुछ भी नहीं है, तो एक के बाद जितना मन करे उतनी जीरो लगा सकते हो। अगला पढ़ो दशमलव, तो दशमलव के नीचे तो दशमलव आ गया, तीन जीरो आ गई और एक आ गया। फिर दशमलव के नीचे दशमलव आ गया, एक जीरो आ गई और दो आ गया। जोड़ो जरा, जीरो और एक एक, जीरो जीरो जीरो, जीरो जीरो दो दो, जीरो दशमलव एक, एक दशमलव जीरो दो जीरो एक हमारा उत्तर आ जाएगा जीरो दो जीरो एक। ठीक है भाई, आगे चलें। 105 गुणा पिचानवे, एक सौ पाँच को कर दो सौ जमा पाँच, पिचानवे को कर दो सौ घटा पाँच। बहुत ही आसान आइडेंटिटी, ए जमा बी ए घटा बी, ये बनेगा ए का वर्ग घटा बी का वर्ग। ए का वर्ग हो गया दस हज़ार और पाँच का वर्ग हो गया पच्चीस। भाई अब दस हज़ार में से पच्चीस घटाना है तो दस हज़ार लिखो, पच्चीस लिखो, दस में से पाँच, नौ में से दो गए सात, यहाँ भी नौ और यहाँ भी नौ, ये आ जाएगा नौ हज़ार नौ सौ पिचहत्तर। ठीक है, चलते हैं बेटा आगे।
ये है जीरो दशमलव नौ का वर्ग। ध्यान देना, थोड़ा यहाँ से शुरू कर रही हूँ। जीरो दशमलव नौ का मतलब है एक घटा जीरो दशमलव एक। आप घटा कर देख सकते हो, एक में से जीरो दशमलव एक घटाओ तो दस में से एक गया नौ और जीरो, ठीक है। और इसका वर्ग, इसको ऐसे कर लो, ये हो गया एक घटा एक बटे दस का वर्ग। ऊपर जमा वाला फॉर्मूला लगा था, नीचे घटा वाला लग जाएगा, एक एक ही दो जमा एक बटे दस का वर्ग घटा दो ए बी, ठीक है। एक का वर्ग एक, ये हो गया एक बटे सौ, ये हो गया दो बटे दस। इसको देखो अब ध्यान देना जरा, ये बन गया एक जमा जीरो पॉइंट जीरो एक घटा जीरो पॉइंट दो, दशमलव यहाँ दो अंक हैं, नीचे दो जीरो हैं तो दशमलव के बाद दो अंक, यहाँ एक जीरो है, दशमलव के बाद एक अंक, इन दोनों को जोड़ो तो ये बनेगा एक दशमलव जीरो एक घटा जीरो पॉइंट दो। एक दशमलव जीरो एक में से जीरो पॉइंट दो घटाओ, एक, दस में से दो गए आठ और जीरो पॉइंट आठ एक, तो उत्तर आ गया जीरो पॉइंट आठ एक। वैसे भी आप पहचान कर सकते हो, नौ का वर्ग है ये, नौ का वर्ग इक्यासी होता है, दशमलव के बाद एक अंक है, इसमें कितने आ जाएंगे, दो अंक हमारे आ जाएंगे। ऐसे आप मार्क कर लेना अपनी workbook में। छठे भाग पर आ जाओ, एक हज़ार एक का वर्ग बेहद आसान, एक हज़ार जमा एक का वर्ग, ये हो जाएगा ए का वर्ग जमा बी का वर्ग जमा दो ए बी। एक हज़ार का वर्ग तो तीन जीरो हैं, तीन और इसके पीछे लगा दो, दस लाख जमा एक जमा दो हज़ार, तीनों को जोड़ना है। दस लाख लिखो, दो हज़ार लिखो और एक लिखो, तो देखो भाई एक जीरो जीरो दो जीरो जीरो एक, दस लाख दो हज़ार एक आ जाएगा ये हमारा आंसर। ठीक है बेटा, मैं उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ रहा है। अगर समझ आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। बाईस के लिए बेहतर रहेगा कि अगर हम बीस जमा दो लिखें तो ये हो गया बीस का वर्ग जमा दो का वर्ग जमा दो गुणा बीस गुणा दो। देखो बीस का वर्ग करना है, दो दूनी चार, एक जीरो है पीछे दो लगा दो, दो दूनी चार, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, अस्सी, अस्सी और चार चौरासी, चौरासी को चार सौ में जोड़ोगे तो ये आ जाएगा चार सौ चौरासी। दो सौ नब्बे तीन सौ दस, यहीं से आइडिया मिल जाता है। दो सौ नब्बे को मैं लिख सकती हूँ तीन सौ घटा दस, इसको मैं लिख सकती हूँ तीन सौ जमा दस। ये ए घटा बी ए जमा बी, तीन सौ का वर्ग घटा दस का वर्ग, तीन सौ का वर्ग करना है, तीन तिया नौ, नौ के पीछे लग जाएंगे चार जीरो, दस का वर्ग हो गया सौ, नब्बे हज़ार में से सौ घटाना है।
नब्बे हज़ार सौ घटा करना जीरो जीरो, दस में से एक गया नौ नौ आठ, नवासी हज़ार नौ सौ। साथ साथ बोला करो इन्हें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पैंतीस का वर्ग चालीस घटा पाँच कर दो या तीस जमा पाँच कर दो, कैसे भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है। ये बन जाएगा तीस का वर्ग जमा पाँच का वर्ग जमा दो गुणा तीस गुणा पाँच। तीस का वर्ग हो गया नौ सौ, पाँच का हो गया पच्चीस, दो तीन छः, पाँच तीस, तीन सौ। ध्यान देना नौ सौ और तीन सौ, बारह सौ में पच्चीस जोड़ोगे तो बारह सौ पच्चीस आ जाएगा। अब ये तीन भाग हैं जो कि दशमलव के हैं, तो थोड़ा ध्यानपूर्वक आप इन्हें देखेंगे। नौ दशमलव नौ नौ का वर्ग ये बन जाएगा दस घटा जीरो, इसे हम लिख सकते हैं दस घटा जीरो पॉइंट जीरो एक का वर्ग, जो कि हो जाएगा दस घटा एक बटे सौ। वैसे दशमलव में भी आसान होता है, मैं एक सवाल आपको दशमलव में बताती हूँ। ये बन जाएगा ए का वर्ग जमा बी का वर्ग घटा दो ए बी। सुनना मेरी बात ध्यान से, ये हो गया सौ, एक का वर्ग एक ही रहेगा और दशमलव के बाद दो अंक हैं तो वर्ग करने के बाद चार अंक आने चाहिए। चार अंक आने के लिए मैं यहाँ तीन जीरो लगा दूंगी और ये बन गया। ये ज़्यादा आसान पड़ता है। अब एक बात को समझो, दस को जब इससे गुणा करोगे तो ये दशमलव एक अंक आगे चला जाएगा। कैसे, देखो जरा, दो गुणा दस गुणा जीरो पॉइंट जीरो एक, दो गुणा दस और ये होता है बेटा एक बटे सौ, तो एक जीरो से एक जीरो कट जाती है और ये दो गुणा जीरो पॉइंट एक हो जाता है और दो से इसको करोगे तो ये जीरो पॉइंट दो हो जाएगा। अब इन दोनों को जोड़ना है और ये घटाना है, तो सौ में इसको जोड़ोगे तो ये बनेगा सौ दशमलव तीन बार जीरो एक घटा जीरो पॉइंट दो। और अब मैं यहाँ आपको घटा करके दिखाती हूँ, सौ पॉइंट तीन बार जीरो एक और इसमें से जीरो दशमलव दो, तो दशमलव के बाद वाला अंक तुरंत यहीं लिख देना है। अब इनके पीछे कुछ नहीं है, तो ये एक है, ये जीरो है, ये जीरो है, दस में से दो गए आठ, ये नौ और ये नौ, निन्यानवे दशमलव आठ जीरो जीरो एक, ये हमारा उत्तर आ जाएगा। अब आ जाइए पाँच पॉइंट पाँच का वर्ग, तो इसे आप कर लो पाँच जमा जीरो पॉइंट पाँच का वर्ग, ये हो जाएगा पाँच का वर्ग जमा जीरो पॉइंट पाँच का वर्ग जमा दो गुणा पाँच गुणा जीरो पॉइंट पाँच। पाँच का वर्ग हो गया बेटा पच्चीस, इस पाँच का भी होगा पच्चीस, लेकिन यहाँ दशमलव के बाद पाँच है तो यहाँ भी दशमलव के बाद दो अंक आएंगे जो कि आ गए हैं, तो ये जीरो दशमलव पच्चीस हो जाएगा। अब मेरी बात सुनो ध्यान से, दो पाँच दस, और दस को जब जीरो पॉइंट पाँच से गुणा करोगे तो वो पाँच में बदल जाएगा। पच्चीस और पाँच तीस जमा जीरो पॉइंट दो पाँच, और जब इन्हें जोड़ोगे तो ये बनेगा तीस पॉइंट दो पाँच। और ये लास्ट भाग है इस प्रश्न का, दस पॉइंट नौ जम गुणा नौ पॉइंट एक। दस पॉइंट नौ को मैं लिख सकती हूँ दस जमा जीरो पॉइंट नौ, और नौ पॉइंट एक को मैं लिख सकती हूँ दस घटा जीरो पॉइंट नौ। ए जमा बी, ए घटा बी, ये बन जाएगा ए का वर्ग घटा बी का वर्ग। ठीक है, ए का वर्ग हो गया सौ, नौ का वर्ग है इक्यासी और ये जीरो पॉइंट आठ एक आ जाएगा। सौ में से जीरो पॉइंट आठ एक को घटा लीजिए। सौ का मतलब होता है सौ दशमलव कितनी भी जीरो लगाओ, और उसमें से जीरो पॉइंट आठ एक आपने घटाना है। दस में से एक गया नौ, नौ में से आठ गया एक, यहाँ नौ और यहाँ नौ, यानी कि ये आ जाएगा निन्यानवे पॉइंट एक नौ, ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये ग्यारहवें प्रश्न के सारे भाग थे आपके। एक और रह गया छोटा सा भाग आठवां, ऊपर उपयुक्त उपयुक्त सर्वसमिका, उपयुक्त माने जो सही लगे इस पर, के अनुप्रयोग द्वारा नीचे दिए गए चित्र में रेखांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। भाई ये बाहर एक वर्ग है जिसकी भुजा 48 मीटर है, अंदर एक वर्ग है जिसकी भुजा 42 मीटर है, और ये क्षेत्रफल हमने निकालना है। अगर इस बड़े वर्ग के क्षेत्रफल में से इस छोटे वर्ग को हटा दिया जाए, काट दिया जाए, तो चारों तरफ की बाउंड्री तो बचेगी। भाई मेरे पास ये कागज़ है, मान लो मैं इसको आ, वर्गाकार कर दिया ये मैंने, ठीक है, और मैं अब इसको बीच में से ऐसे काट दूं तो किनारी ही तो बचेगी ना। तो इसका जो क्षेत्रफल है, रेखांकित भाग का क्षेत्रफल, बिल्कुल आसान सवाल है लेकिन मैं लिख देती हूँ आपको। रेखांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर है क्या हो जाएगा, बाहरी यानी जो बाहर वर्ग है उसका क्षेत्रफल घटा आंतरिक यानी जो अंदर है उस वर्ग का क्षेत्रफल। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा गुणा भुजा, बाहर वाले वर्ग की भुजा 48 है तो ये हो जाएगा 48 का वर्ग और ये हो जाएगा 42। अब इसने कहा है सर्वसमिका का प्रयोग करो, तो हमें सर्वसमिका पता है कि ए की दो घटा बी की दो होता है, ए घटा बी ए जमा बी, ये सर्वसमिका मैंने यहाँ लिख दी है। अब 48 का वर्ग घटा 42 का, तो एक बार हम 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 48 का वर्ग नहीं निकालेंगे, हम 42 का वर्ग भी नहीं निकालेंगे, हम सीधा इसका प्रयोग करेंगे 48 घटा 42 और भाई 48 जमा 42, आठ में से दो गए छः, आ जाएगा। और अड़तालीस और बयालीस को जोड़ोगे तो नब्बे, आठ दो दस, नब्बे, नौ छिक चौवन, पाँच सौ चालीस वर्ग मीटर हमारा आंसर आ जाएगा, जो कि रेखांकित भाग का क्षेत्रफल है। और ये चैप्टर नंबर नौ का लास्ट एक छोटा सा मैं कह सकती हूँ गतिविधि है। ये कहता है कि ये मिकी माउस है, दिख रहा है, ये कह रहा है मैं हूँ सर्वसमिका यानी आइडेंटिटी, मेरे गुण धर्म को पहचानो। इसका गुण धर्म मैंने क्या बताया था कि यहाँ लेफ्ट राइट में ए बी की जगह कोई भी वैल्यू रखो, हर बार उत्तर बराबर आएगा। तुम भी तीन सर्वसमिकाएँ लिखो। तो दो तो मैंने अभी करवाई हैं इसी आ, इसके अंदर ही हमारे workbook के SOLUTION में, ए की दो जमा बी की दो घटा दो ए बी, पहली सर्वसमिका हो गई। दूसरी मैंने अभी अभी सवाल किया है, ए जमा बी ए घटा बी बराबर ए की दो घटा बी की दो। तीसरी सर्वसमिका मैं अलग से लिख देती हूँ, ए जमा बी का घन बराबर ए की तीन जमा तीन ए बी ब्रैकेट ए जमा बी जमा बी की तीन हो गया। अब इधर आ जाओ, ये एक और मिकी माउस है, ये कहता है मैं हूँ समीकरण, मेरे गुणधर्म पहचानो। समीकरण का क्या होता है कि इनका एक ही हल आता है कि जो एक ही मान ऐसा होगा जिसको एक्स और वाई की जगह रखोगे तो उत्तर आठ आएगा। तुम भी तीन समीकरण लिखो, मैंने लिख दिया एक्स जमा दो वाई बराबर है, आ, मैं यहाँ एक रखूँ और यहाँ दो तो चार और एक ये पाँच आ जाएगा, ठीक है। एक मैंने लिख दिया दो एक्स घटा वाई बराबर है, मान लो मैं यहाँ चार रखती हूँ, देखो कैसे बना रही हूँ मैं, अब आप ध्यान देना। मैंने यहाँ चार रखा, चार दूनी आठ, आठ में से मान लो मैं दो घटाऊंगी तो छः, तो मैंने इस तरीके से बनाया दो एक्स घटा वाई बराबर है छः, और एक और बना देती हूँ मैं तीन एक्स जमा दो वाई बराबर है, मान लो मैं यहाँ दो ले लेती हूँ छः, मैं ले लेती हूँ बारह। बन गए समीकरण, और ये बिल्कुल समीकरण दिख गए आपको, एक्स जमा दो वाई बराबर है पाँच, दो एक्स घटा वाई बराबर छः, तीन एक्स जमा दो वाई बराबर है बारह। और ये लास्ट है, मैं हूँ बीजीय व्यंजक यानी algebricexpressions, मेरे गुणधर्म को पहचानो। तुम भी तीन व्यंजक लिखो, कोई भी लिख दो, तीन एक्स जमा वाई लिख दो, दूसरा लिख दो चार एक्स घटा दो वाई, और तीसरा लिख दो एक्स जमा नौ वाई। तो ये था आपका कंप्लीट चैप्टर नंबर नौ की workbook. तुरंत अभी मैं बहुत जल्द ही दसवें चैप्टर की स्टार्ट करने जा रही हूँ। अगर मेरा लेक्चर पसंद आता है तो बेटा शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.